Welcome to presentation. Last topic में हम ट्री सेट क्लास के बारे में पढ़ रहे थे। आज के टॉपिक में हम उसे इम्प्लीमेंट करना देखते हैं। जैसे कि आपको पहले भी पता है कि जो ट्री सेट क्लास है वो इंटरफेस की एक सब क्लास होती है। तो यहाँ पर हम आप देखेंगे हमने एक प्रोग्राम लिखा हुआ है। फर्स्ट ऑफ ऑल हमने अपनी जावा क्लास को इंपोर्ट किया है, मीन सारे जो पैकेजेस हैं वो इंपोर्ट हो जाएंगे। किसकी हेल्प से? Import java dot U T I L dot asterisk symbol. अब हमने यहाँ पर एक क्लास क्रिएट की है ट्री सेट डेमो नेम से। यहाँ पर हमने इसका नेम रखा है ट्री सेट डेमो। हम यहाँ पर इसका नेम जो है वो सही तरीके से लिख देते हैं। Then public static void main string arguments, इसकी हेल्प से क्या होगा, जो हमारे स्ट्रिंग्स हैं वो सारी ऐड हो जाएंगी हमारे प्रोग्राम में। Then हमने एक ट्री सेट क्लास यूज़ किया, आप देखेंगे। Then A L name का एक ऑब्जेक्ट क्रिएट किया है। न्यू ट्री सेट, इसका मतलब क्या है कि जो हमारी ट्री सेट क्लास है उसे न्यू वैल्यू जो है वो अलॉट हो जाएगी। Then हमने प्रिंट करवाया इसे system dot out dot print line की हेल्प से। इसके, इसका, इसका मतलब क्या है कि इसकी हेल्प से हमारा जो प्रोग्राम है, जो भी हमारी आउटपुट है वो डिस्प्ले हो जाएगी। किसे हमने प्रिंट करवाया है? ए एल डॉट साइज़ को। इसकी हेल्प से हमारे पास ज़ीरो वैल्यू डिस्प्ले होगी क्योंकि अभी जो हमारी ट्री सेट है उसे न्यू वैल्यू अलॉट हो चुकी है ट्री सेट क्लास को, और यहाँ पर हमारे पास ज़ीरो वैल्यू डिस्प्ले होगी क्योंकि वहाँ पर कोई भी वैल्यू अभी इंसर्ट नहीं है। Then हमने यहाँ पर कुछ वैल्यूज़ पास की हैं A L dot add method की हेल्प से। जैसे कि आप जानते हैं ऐड मेथड की हेल्प से और ऑब्जेक्ट को डॉट के साथ यूज़ करके हम अपनी वैल्यूज़ इंसर्ट कर सकते हैं किसी भी क्लास में। हमने वैल्यू इंसर्ट की है स्ट्रिंग की ए, then इसी तरह से string B, D, A, C and S. आप देखेंगे कि यहाँ पर हमने जो ए है वो हमने रिपीटिंग टाइम टू टाइम्स यहाँ पर यूज़ किया है। लेकिन जैसा कि आप स्ट्रिंग का यहाँ पर ट्री सेट क्लास का आप रूल जानते हैं कि ट्री सेट जो है वो डुप्लीकेट वैल्यूज़ को सपोर्ट नहीं करता, डिस्प्ले नहीं करवाएगा और जो है इसकी आउटपुट जो है वो असेंडिंग ऑर्डर में डिस्प्ले होगी। Then हमने यहाँ पर इसके डिस्प्ले करवाया है system dot out dot print line all dot size, means जो भी हमारा साइज़ अब हमारी स्ट्रिंग में, हमारी क्लास में, ट्री सेट में वो डिस्प्ले होगा। Then हमने किसे प्रिंट करवाया है system dot out dot print line A L, सारी स्ट्रिंग को हमने प्रिंट करवाया है। और यहाँ पर हमने सेमी कॉलन यूज़ किया है। एंटर प्रेस करेंगे, कंट्रोल एस से फाइल सेव करेंगे। अब हम यहाँ पर वैसे ही जान लेते हैं कि हमारी आउटपुट किस तरह से आनी चाहिए। हमारी आउटपुट आएगी A, then B, then C, then D, then S, क्योंकि यहाँ पर जो ए है वो वन टाइम प्रिंट होगा क्योंकि ये टू टाइम्स यहाँ पर रिपीट हो चुका है। Then B, ए से यहाँ पर असेंडिंग ऑर्डर ये फॉलो करेगी tree set class, A, B, then C, then D, then S. तो इस तरह से हम अपने किसी भी टॉपिक में ट्री सेट क्लास को भी यूज़ कर सकते हैं। Thank you.